The topic we will be discussing in this video is ECG, that is electrocardiogram. ये जो topic है ECG, ये एक बहुत ही बड़ा topic है जिसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ basics of the ECG यहाँ पे डिस्कस करेंगे physiology point of view से। सो ECG के basics डिस्कस करने में हम लोग मेनली इस पूरे के पूरे वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे ECG कॉम्प्लेक्स के बारे में कि पी वेव क्या होता है, क्यू आर एस वेव क्या होता है, टी वेव क्या होता है। तो एक टिपिकल ECG कॉम्प्लेक्स को हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग ECG पेपर के बारे में बात करेंगे कि ECG पेपर कैसा होता है और उसके क्या कैलिब्रेशंस होते हैं। एंड फाइनली हम लोग ECG लीड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इन सारे चीज़ों को डिस्कस करने के लिए सबसे पहले हम लोग एक बेसिक इंट्रोडक्शन डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे कोई भी नर्व इम्पल्स जो कि हार्ट के अंदर जो भी एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है वो कैसे हार्ट के अंदर ट्रैवल करता है। तो हमें पता है कि हार्ट के टोटल चार चैम्बर्स होते हैं। एक सिंपल डायग्राम से हम लोग समझ सकते हैं, एक right atrium, left atrium, right ventricle and left ventricle होता है। इसको और ईजी करने के लिए हम लोग दोनों एट्रियम को एक सेगमेंट मान लेते हैं और दोनों वेंट्रिकल को एक चैम्बर मान लेते हैं। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि जो भी इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस होती हैं वो जनरेट होती है sinoatrial node that is S A node से। उसके बाद वो इंटरनोडल पाथवेज से रीच करती हैं एवी नोड में, दैट इज एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड में। एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड से ये सेप्टम में आगे की तरफ रन करती है through bundle of His and finally ये बंडल ऑफ हिस दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच। फिर ये राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच जो होती है वो अपने अपने वेंट्रिकल्स के मस्कुलेचर में जा करके सप्लाई करती हैं थ्रू परकिंजे फाइबर्स। तो ऐसे नर्व इम्पल्स जो कि जनरेट हुआ, अ, ऐसे नोड में और ये पूरा का पूरे हार्ट में, ये हार्ट के अंदर ये पूरा ट्रैवल करता है। तो ये हमें बेसिक पता है। अब हम लोग डिस्कस करेंगे अपने मेन फर्स्ट इंपॉर्टेंट topic के बारे में, दैट इज़ ECG कॉम्प्लेक्स। अब हम लोग डिस्कस करेंगे ECG कॉम्प्लेक्स के बारे में। तो ECG कॉम्प्लेक्स कुछ इस प्रकार का दिखता है हम लोगों को, जिसके अंदर, जिस, जिसके अंदर हम लोगों को कुछ वेव्स देखने को मिलेंगे, कुछ सेगमेंट्स देखने को मिलेंगे और कुछ इंटरवल्स देखने को मिलेंगे। तो एक एक करके हम सारे वेव्स को डिस्कस करेंगे, फिर सारे सेगमेंट्स को डिस्कस करेंगे और फिर सारे इंटरवल्स को डिस्कस करेंगे। इस ECG के अंदर हमें देखने को मिल रहा है कि ये जो स्टैंडर्ड लाइन जो हम लोगों को सेंटर में देखने को मिल रही है, ये जो लाइन होती है ये एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि जीरो वोल्टेज लाइन होती है। इसमें हम लोगों को पॉजिटिव डिफ्लेक्शंस देखने को मिल सकते हैं और निगेटिव डिफ्लेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले वेव हम लोग बात करें तो सबसे पहले हम लोगों को एक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है, इसको हम लोग नाम दे देते हैं पी वेव। उसके बाद फिर थोड़ा दूर के बाद हम लोगों को एक क्यू वेव देखने को मिलती है जो कि एक निगेटिव डिफ्लेक्शन होती है। फिर एक शार्प ऊपर की तरफ वेव देखने को मिलती है पॉजिटिव डिफ्लेक्शन में, जिसको हम लोग आर वेव कहते हैं, और फिर निगेटिव की तरफ जाती हुई हमें एस वेव देखने को मिलती है। ये जो क्यू वेव, आर वेव और एस वेव होता है, इसको साथ में मिला करके हम लोग क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स भी कह देते हैं। उसके बाद फिर आगे हम लोगों को एक पॉजिटिव रिफ्लेक्शन मिल, देखने को मिलता है जिसको हम लोग टी वेव कहते हैं। तो अल्टीमेटली ये P wave, Q R S complex और टी वेव ही टिपिकल ECG कॉम्प्लेक्स के अंदर हमें देखने को मिलता है। समटाइम्स हमें यू वेव भी देखने को मिल सकता है कुछ कुछ ECG के अंदर, जो कि पैथोलॉजिकल नहीं होता है।
पी वेव की बात करें तो पी वेव जो है वो रिप्रेजेंट करता है एट्रियल डीपोलराइजेशन को। हमें पता है कि कभी भी नर्व इम्पल्स जो होती है सबसे पहले एट्रिया को डीपोलराइज करेगी और उसके बाद धीरे-धीरे वो सेप्टा से ट्रैवल करते हुए वेंट्रिकल्स को डीपोलराइज करेगी एंड फाइनली फिर रिपोलराइजेशन स्टार्ट होगा। तो जो पी वेव होता है वो एट्रियल डीपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करता है। ये जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होता है वो वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करता है, मतलब अब जो एक्शन पोटेंशियल है वो वेंट्रिकल्स तक पहुंच चुके हैं। उसके बाद फिर फाइनली ये क्या होंगे, रिपोलराइज होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो टी वेव होता है, ये जो टी वेव है ये वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को, अ, डिनोट करता है। और you wave जो कि कभी-कभी देखने को मिल सकता है हम लोगों को, वो लेट रिपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। जब रिपोलराइजेशन लेट होता है किनके अंदर, मेनली परकिंजे फाइबर्स और पैपिलरी मसल रिपोलराइजेशन जो होता है वो जनरली लेट रिपोलराइजेशन होता है। तो उन इंडिविजुअल्स के अंदर हम लोगों को you wave भी देखने को मिल सकते हैं, जो कि पैथोलॉजिकल नहीं है, फिजियोलॉजिकल है, किसी किसी केसेस में हम लोगों को देखने को मिलते हैं। बट एक टिपिकल ecg कॉम्प्लेक्स में हमें ये पी वेव देखने को मिलेंगे, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स देखने को मिलेंगे और टी वेव देखने को मिलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि हमसे अक्सर पूछा जाता है और ये हमें पता होना ही चाहिए कि पी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स क्या रिप्रेजेंट करता है और टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है। तो ecg कॉम्प्लेक्स का पहला पार्ट हमने खत्म किया, वेव्स। अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर कुछ सेगमेंट्स होते हैं, वो कौन-कौन से सेगमेंट्स होते हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसके अंदर मेनली हम लोगों को दो सेगमेंट देखने को मिलते हैं। जितने भी स्ट्रेट लाइन हमें देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि ये पी और क्यू के बीच में स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रहा है और एस और टी के बीच में स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रहा है, ये स्ट्रेट लाइन को हम लोग सेगमेंट कहते हैं। ये पी और क्यू के बीच में जो स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रहा है उसको हम लोग पी आर सेगमेंट या फिर पी क्यू सेगमेंट कहते हैं। वैसे तो इसको कहना चाहिए था पी क्यू सेगमेंट, बट इसको पी आर सेगमेंट भी कहा जाता है। और एस और टी के बीच में ये जो देखने को मिल रहा है इस स्ट्रेट लाइन को हम लोग एस टी सेगमेंट कहते हैं। तो टोटल दो सेगमेंट्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं। First is the P R segment जो कि end of the P wave को कनेक्ट करता है onset of the Q R S complex से। इसमें क्योंकि एक जीरो वोल्टेज लाइन होती है, आइसो इलेक्ट्रिक होता है, कोई फ्लो ऑफ द करंट यहाँ पे नहीं होता है। ये रिप्रेजेंट करता है A V node delay, delay को, जो कि जिसका ड्यूरेशन 0.1 सेकेंड होता है। मतलब कह सकते हैं कि पी आर सेगमेंट में एक्चुअली में हुआ क्या, पी आर सेगमेंट के अंदर एक्चुअली में होता ये है कि ये जो पी वेव है वो खत्म हो गई है, मतलब एट्रिया का डीपोलराइजेशन खत्म हो चुका है और क्यू आर एस अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, मतलब वेंट्रिकुलर का डीपोलराइजेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। मतलब जो इम्पल्स है वो एट्रिया को तो डीपोलराइज कर चुकी है लेकिन वेंट्रिकल को अभी तक डीपोलराइज नहीं की है। इसका मतलब अभी कहीं ना कहीं ए वी नोड डिले चल रहा है और यही ये सेगमेंट रिप्रेजेंट करता है, that is P R segment represent करता है ए वी नोड डिलो, डिले को। और ये जो पी आर सेगमेंट होता है उसका ड्यूरेशन होता है 0.1 सेकेंड। नेक्स्ट सेगमेंट जो होता है उसको हम लोग कहते हैं एस टी सेगमेंट। ये एस टी सेगमेंट जो होगा वो end of the Q R S complex से onset of the T wave को कनेक्ट करता है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं end of the Q R S complex से onset of the T wave, sorry end of the, uh, end of the Q R S complex से onset of the T wave को ये कनेक्ट कर रहा है। ये भी स्ट्रेट लाइन है, मतलब कोई भी फ्लो ऑफ करंट यहाँ पे नहीं है और ये भी आइसो इलेक्ट्रिक है।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कुछ इंटरवल्स के बारे में जो हम लोगों को देखने को मिलते हैं। मेनली तीन इंटरवल्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं। एक होता है पी आर इंटरवल, दूसरा होता है आर आर इंटरवल और तीसरा होता है क्यू टी इंटरवल। तो इस डायग्राम के अंदर हम लोग देख सकते हैं पी आर इंटरवल एक्चुअली में ये इंटरवल है जो कि onset before the onset of the P wave से लेकर के onset of the Q R S complex के बीच में ये जो इंटरवल देखने को मिल रहा है इसको हम लोग पी आर इंटरवल कहते हैं। मतलब ये पी आर इंटरवल के अंदर पूरी की पूरी पी वेव आ जाती है और पूरा का पूरा पी आर सेगमेंट आ जाता है। नेक्स्ट है आर आर इंटरवल, जो कि एक आर वेव से लेकर के और दूसरे हार्ट बीट के जो आर वेव होता है उसके बीच का इंटरवल होता है, इसको हम लोग आर आर इंटरवल कहते हैं। और जो नेक्स्ट इंटरवल है उसको हम लोग कहते हैं क्यू टी इंटरवल, जो कि onset of the Q R S complex से लेकर के end of the T wave तक देखने को मिलता है, जिसके अंदर मेनली हम लोगों को पूरा का पूरा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, पूरा का पूरा एस टी सेगमेंट और पूरा का पूरा टी वेव देखने को मिलता है। इस पूरे इंटरवल को हम लोग कहते हैं क्यू टी इंटरवल। तो ये मेनली तीन इंटरवल हमने डिस्कस किया। First is the P R interval, जो कि before onset of the P wave से लेकर के onset of the Q R S complex तक देखने को मिला, जिसके अंदर पी वेव था और पी आर सेगमेंट दोनों को मिला करके ये पी आर इंटरवल बना था। और इस पी आर इंटरवल की जो ड्यूरेशन होती है वो 0.16 सेकेंड होती है, या फिर ऐसा कह सकते हैं 0.15 से लेकर के 0.2 सेकेंड, 0.2 सेकेंड के बीच में ये लाई करती है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वैल्यू है जो हमसे बहुत बार पूछा जाता है कि पी आर इंटरवल एक्चुअली में कितना होता है, तो वो 0.16 सेकेंड होता है। नेक्स्ट है R R interval. R R interval हमने देखा दो सक्सेसिव आर वेव्स के बीच का जो इंटरवल होता है उसको हमने आर आर इंटरवल किया। और इस आर आर इंटरवल का सिग्निफिकेंस ये होता है कि इससे हम लोग हार्ट रेट कैलकुलेट कर सकते हैं। हार्ट रेट जो होता है वो उसका कैलकुलेशन जब हम लोग करते हैं तो वो 1500 divided by number of small squares between the two successive R waves. जब हम electrocardiogram में हम लोग इसको देखेंगे, जब ecg के पेपर में जब हम लोग इसको इसके कैलिब्रेशंस देखेंगे तो फिर हम लोग इसको और अच्छे से समझ पाएंगे कि कैसे हार्ट रेट जो हम लोगों को जब कैलकुलेट करना होता है तो 1500 से हम लोग डिवाइड कर देते हैं दो आर वेव्स के बीच में जितने भी स्मॉल स्क्वायर्स होते हैं उसको डिवाइड कर देते हैं तो हमें हार्ट रेट मिल जाती है। मतलब इस आर वेव और इस आर वेव के बीच में जितने स्मॉल स्क्वायर्स हम लोगों को देखने को मिलेंगे एक ecg पेपर के अंदर, उन सबको हम लोग काउंट कर देंगे और उसको 1500 से जब डिवाइड कर देंगे तो हमें हार्ट रेट मिल जाएगी। और क्योंकि एक, एक बिग स्क्वायर के अंदर पांच स्मॉल स्क्वायर होते हैं, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि टोटल एक बिग स्क्वायर के अंदर 25 स्मॉल स्क्वायर होते हैं, 5 हॉरिजॉन्टल एंड 5 वर्टिकल के रोज में अरेंज्ड होते हैं, तो इसलिए ऐसा भी कह सकते हैं कि जो हार्ट रेट होता है वो 300 divided by number of large squares between the two successive R waves होता है। बट सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग मेनली ये फॉर्मूला याद करते हैं, heart rate is equal to 1500 divided by number of small squares between the two successive R waves, और ऐसे हम लोग हार्ट रेट कैलकुलेट कर सकते हैं एक ecg पेपर को देख करके।
नेक्स्ट इंटरवल जो होता है जिसको हम लोग क्यूटी इंटरवल कहते हैं, ये क्यूटी इंटरवल जो होता है वो onset of the QRS complex से लेकर के end of the T wave तक प्रेजेंट होता है। इसके अंदर क्या क्या आता है तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आता है, एसटी सेगमेंट आता है और टी वेव आता है। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि टोटल वेंट्रिकुलर एक्टिविटी देखने को मिलेगा। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो कि डिनोट करता है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन को और टी वेव जो कि डिनोट करता है वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन को और एसटी सेगमेंट जो कि डीपोलराइजेशन और रीपोलराइजेशन के बीच का समय होता है। मतलब पूरा का पूरा वेंट्रिकुलर एक्टिविटी इसके अंदर आ गया क्यूटी इंटरवल के अंदर। और ये क्यूटी इंटरवल का जो ड्यूरेशन होता है वो ऑन एन एवरेज 0.35 सेकेंड का होता है। तो ये हमने ECG कॉम्प्लेक्स डिस्कस किया जिसके अंदर हमने डिफरेंट वेव्स डिस्कस किए, डिफरेंट इंटरवल्स डिस्कस किए और डिफरेंट सेगमेंट्स डिस्कस किए। अब हम लोग डिटेल डिस्कशन, डिस्कशन करेंगे ECG पेपर का कि ECG पेपर के अंदर क्या कैलिब्रेशंस होते हैं, उनकी क्या स्पीड होती है, ये सारी चीज़ें अब हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, अब हम लोग देखेंगे ECG पेपर के बारे में। नॉर्मल ECG मशीन के अंदर जो नॉर्मल स्पीड होता है ECG पेपर का वो 25 मिलीमीटर पर सेकेंड होता है। ये एक स्टैंडर्ड स्पीड है जो हमें याद रखना है कि ECG पेपर का जो स्पीड होता है वो 25 मिलीमीटर पर सेकेंड होता है। अगर हम लोग एक टिपिकल ECG पेपर की बात करें तो ECG पेपर के अंदर कुछ लार्ज स्क्वायर्स होते हैं और कुछ स्मॉल स्क्वायर्स होते हैं। ये जो डार्क लाइंस हैं ये डिमार्केट करते हैं इन लार्ज स्क्वायर्स को और ये जो लाइट लाइंस हैं ये डिमार्केट करते हैं इन स्मॉल स्क्वायर्स को। लार्ज स्क्वायर, स्क्वायर्स के अगर डायमेंशंस की अगर हम लोग बात करें तो वो 5 मिलीमीटर इंटू 5 मिलीमीटर वो लार्ज स्क्वायर होता है, मतलब 5 मिलीमीटर उसका लेंथ होगा और 5 मिलीमीटर ही इसकी विड्थ भी होगी या फिर इसका ब्रेथ भी होगा। वही इसके अंदर टोटल 25 स्मॉल स्क्वायर्स प्रेजेंट होते हैं, 5 इंटू 5 25 स्मॉल स्क्वायर्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो एक स्मॉल स्क्वायर की जो डायमेंशन हो जाता है वो 1 मिलीमीटर इंटू 1 मिलीमीटर हो जाता है। ये हो गया dimensions of the large square and the small square जो कि हम लोगों को ECG पेपर के अंदर देखने को मिलता है। अब हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे जनरली टाइम प्लॉटेड होता है और वर्टिकल एक्सिस पे जनरली एम्पलीट्यूड प्लॉटेड होता है। टाइम के अगर हम लोग कैलिब्रेशन की बात करें तो 1 मिलीमीटर इक्विवेलेंट होता है 0.04 सेकेंड का। तो सिंपल सी बात है कि स्मॉल स्क्वायर के अंदर अगर 1 मिलीमीटर 0.04 सेकेंड का है तो ये 5 मिलीमीटर कितने का हो जाएगा, 0.2 सेकेंड का हो जाएगा। इसको 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ऐसे हम लोग टाइम कैलिब्रेशन निकाल सकते हैं। एम्पलीट्यूड की अगर हम लोग बात करें तो हमें पता होना चाहिए कि 1 मिलीमीटर जो होता है वो इक्विवेलेंट होता है 0.1 मिलीवोल्ट का। तो एक लार्ज, एक लार्ज स्क्वायर के अंदर 5 मिलीमीटर टोटल उसका क्योंकि लेंथ होता है तो 5 मिलीमीटर का जो एम्पलीट्यूड हो जाएगा वो 0.5 मिलीवोल्ट हो जाएगा। तो बेसिकली हम लोग कोई एक वैल्यू याद रख ले, या तो स्मॉल स्क्वायर के लिए या तो लार्ज स्क्वायर के लिए, तो उसको 5 से डिवाइड करके या 5 से मल्टीप्लाई करके हम लोग दूसरे स्क्वायर की that is, uh, big या फिर स्मॉल स्क्वायर का, uh, डाटा निकाल सकते हैं। जैसे कन्वीनियंस के लिए अगर हम लोग स्मॉल स्क्वायर याद रख लें कि 1 millimetre is equal to 0.04 second होता है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे, दैट इज टाइम एक्सिस पे, और एम्पलीट्यूड एक्सिस पे 1 millimetre is equal to 0.1 millivolt होता है। तो इससे हम लोग लार्ज स्क्वायर के डायमेंशंस भी निकाल सकते हैं कि उसके लिए एम्पलीट्यूड जो हो जाएगा वो 0.5 मिलीवोल्ट हो जाएगा इन द वर्टिकल एक्सिस और टाइम जो हो जाएगा वो 0.2 सेकेंड हो जाएगा इन द हॉरिजॉन्टल एक्सिस।
तो ये था ECG पेपर के बारे में। तो इसी तरह जब हमने जैसे हार्ट रेट कैलकुलेट किया था तो हार्ट रेट का फॉर्मूला था 1500 divided by total number of small squares between two successive R waves. Let suppose मान लेते हैं कि एक आर वेव का जो पीक है वो यहाँ देखने को मिलता है और एक आर वेव का पीक पीक जो है वो यहाँ देखने को मिलता है। तो इसके बीच में टोटल कितने स्मॉल स्क्वायर्स हो जाएंगे? एक, दो, तीन, चार और पाँच हो जाएंगे। तो अब इस समय हार्ट रेट उस पेशेंट का क्या हो जाएगा? 1500 divided by five, that is actually 300 beats per minute. तो ये उसका हार्ट रेट निकल के आ जाएगा। तो इस तरह हम लोग हार्ट रेट कैलकुलेट करते हैं एक ECG पेपर के अंदर हम लोग एक नॉर्मल, अ, ECG कॉम्प्लेक्स को देख करके। तो ये हमने ECG पेपर डिस्कस किया। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस पूरे के पूरे, अ, इस पूरे के पूरे वीडियो का, that is ECG लीड्स। अब ECG लीड्स को भी हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, जिसमें हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि कौन-कौन से ECG लीड्स हम लोग यूज़ करते हैं, फिर हम लोग देखेंगे इनको कैसे हम लोग अप्लाई करते हैं, और उसके बाद फाइनली हम लोग डिफ्लेक्शन समझेंगे। सो, जिस ECG को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो 12 लीड ECG है, जिसके अंदर टोटल 12 लीड पाया जाता है, जिसमें से तीन लिम्ब लीड्स होते हैं जो कि हमारे लिम्स में हम लोग इसको अटैच करते हैं, तीन ऑगमेंटेड लीड्स होते हैं, इनको भी लिम्ब, लिम्ब में ही अटैच करते हैं, लेकिन ये इनसे ज़्यादा एम्पलीफाइड रिजल्ट देते हैं, फिर इंक्रीज रिजल्ट देते हैं, इसलिए इसको ऑगमेंटेड लीड्स भी कहा जाता है। और छः होते हैं चेस्ट लीड्स, जिनको हम लोग प्रिकॉर्डियल लीड्स भी कहते हैं, जिनको हम लोग चेस्ट पे अप्लाई करते हैं। तो अगर हम लोग बात करें लिम्ब लीड्स की, तो टोटल लिम्ब लीड को डिनोट करते हैं रोमन नंबर से, limb one, limb two, limb three lead हो जाएगा। और ऑगमेंटेड लीड्स जो होता है उसमें ए वी आर होता है, ए वी एल होता है और ए वी एफ होता है। और चेस्ट लीड्स या फिर प्रिकॉर्डियल लीड्स जो होता है उसमें V one, V two, V three, V four, V five, V six ये लीड्स होते हैं। अब एक एक करके हम लोग समझेंगे लिम्ब लीड्स के बारे में, ऑगमेंटेड लीड्स के बारे में और चेस्ट लीड्स के बारे में डिटेल में। सो लिम्ब लीड्स की अगर हम लोग बात करें तो इनको हम लोग इंथोवन लीड्स भी कहते हैं, क्योंकि इंथोवन साइंटिस्ट ने ही इस चीज़ को डिस्कवर किया था। तो लिम्ब लीड्स एक्चुअली में हम लोग कहाँ कहाँ अप्लाई करते हैं वो हम लोग देखेंगे। लेट सपोज कि एक पर्सन है जिसका ये राइट आर्म है, जिसका ये लेफ्ट आर्म है और ये लेफ्ट फुट है और ये राइट फुट है। तो इसमें लीड्स जो हम लोग अप्लाई करते हैं वो राइट आर्म या फिर लेफ्ट आर्म या फिर लेफ्ट फुट में अप्लाई करते हैं। राइट फुट में हम लोग जनरली न्यूट्रल लीड लगाते हैं, इसमें कोई भी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड्स नहीं प्लेस करते हैं। अब हम लोग इलेक्ट्रोड्स की अगर हम लोग बात करें तो एक लीड के अंदर मेनली दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होगा, एक निगेटिव इलेक्ट्रोड होगा, जो कि एक, एक जो कि एक्चुअली में ECG मशीन से कनेक्टेड होता है, जहाँ पे हम लोगों को डिफ्लेक्शन नोटिस करने को मिलता है। अब हमने टोटल तीन लीड्स की बात की, लीड वन होता है, लीड टू होता है, लीड थ्री होता है। लीड वन जो होता है वो हम लोग कनेक्ट करते हैं राइट आर्म और लेफ्ट आर्म के बीच में, जिसमें राइट आर्म को हम लोग निगेटिव इलेक्ट्रोड से कनेक्ट करते हैं और लेफ्ट आर्म को हम लोग पॉजिटिव इलेक्ट्रोड से कनेक्ट करते हैं। और जब हम लोग इसको ECG मशीन से कनेक्ट करते हैं तो कह सकते हैं हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। नेक्स्ट लीड जो होता है लीड टू होता है, जिसमें हम लोग निगेटिव इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करते हैं राइट आर्म से और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करते हैं लेफ्ट फुट से, जिसकी वजह से हम लोगों को वंस अगेन एक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है।
और थर्ड लीड जो होता है दैट इज़ लीड थ्री जो होता है, जिसके निगेटिव इलेक्ट्रोड को हम लोग कनेक्ट करते हैं लेफ्ट आर्म से और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करते हैं लेफ्ट फुट से, जिसकी वजह से वंस अगेन हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। तो lead one, lead two, lead three जो है, इन तीनों से हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला। मतलब कह सकते हैं कि ecg जो जो रिपोर्ट में आया वो above the zero voltage line हम लोगों को देखने को मिला। So now the question arises कि लिम्ब में हमने इलेक्ट्रोड्स रखा तो हमें ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी क्यों देखने को मिली। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हार्ट जो कि सेंटर में प्रेजेंट होता है उससे जो इम्पल्सेस निकलती हैं वो सराउंडिंग टिश्यूज़ में रेडिएट करती हैं और ये रेडिएट करते करते लिम्स तक भी पहुंचती हैं, जिसकी वजह से हम लोग इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को नोटिस कर पाते हैं। तो ये जो भी हार्ट है उसको हम लोग एक ट्रायंगल के फॉर्म में, अब एक इमेजिनरी ट्रायंगल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन लिम्ब लीड्स को साथ में कनेक्ट करके। जैसे अगर हम लोग इसको रिप्रेजेंट करना चाहें तो इस ट्रायंगल को हम लोग कहते हैं, इस इमेजिनरी ट्रायंगल को हम लोग कहते हैं इंथोवन ट्रायंगल, जिसके अंदर हमने जब राइट आर्म को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर लिया, लेफ्ट आर्म को यहाँ रिप्रेजेंट कर लिया और लेफ्ट फुट को हमने यहाँ रिप्रेजेंट कर लिया। राइट आर्म पे जब निगेटिव टर्मिनल हम निगेटिव इलेक्ट्रोड कनेक्ट किया, लेफ्ट आर्म पे हमने पॉजिटिव इलेक्ट्रोड कनेक्ट किया, तो हमें एक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला, दैट इज़ लिम्ब, जिसको हमने कहा लीड वन। लीड टू हमने कहा जब हमने राइट आर्म को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और लेफ्ट फुट को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, तो इसको हमने कहा लीड टू। और लीड थ्री जो हो जाएगा जब हमने लेफ्ट आर्म को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और लेफ्ट फुट को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, तो इसको हमने कहा लीड थ्री। ये डायरेक्शन हम लोग कैसे दे रहे हैं, तो ये डायरेक्शन है according to the dipole moment. हमें पता है डायपोल मोमेंट हमेशा निगेटिव टू पॉजिटिव के डायरेक्शन में होता है, इसलिए हमने इस डायपोल मोमेंट को, इस एरो को इस डायरेक्शन, ये डायरेक्शन दिया है, इस एरो को टुवर्ड्स द पॉजिटिव ये डायरेक्शन दिया है और इस एरो को टुवर्ड्स द पॉजिटिव ये डायरेक्शन दिया है, और ये पूरा का पूरा तैयार हो जाता है हमारा इंथोवन ट्रायंगल। अब एक लॉ होता है जिसको हम लोग इंथोवन लॉ कहते हैं। ये लॉ ये कहता है कि जो lead potential of one, lead potential of one होता है और लीड पोटेंशियल जो कि थर्ड लीड का होता है, इन दोनों को अगर हम लोग सम करेंगे तो हमें सेकेंड लीड का पोटेंशियल मिल जाता है। तो ये इंथोवन लॉ कहता है कि फर्स्ट लीड का जो पोटेंशियल है और थर्ड लीड का जो पोटेंशियल है, इनका सम जो होता है वो सेकेंड लीड के पोटेंशियल के बराबर होता है। इसको हम लोग इंथोवन लॉ कहते हैं। तो ये हमने डिस्कस किया लिम्ब लीड्स के बारे में। अब हम लोग डिस्कस करेंगे ऑगमेंटेड लीड्स के बारे में। So coming to the augmented leads, augmented leads हमने देखे थे टोटल तीन तरह के होते हैं, एक ए वी आर होता है, एक ए वी एल होता है और एक ए वी एफ होता है। इसका नाम कैसे पड़ा ये भी हमें समझ में आ जाएगा, लीड के कनेक्शन से हमें समझ में आ जाएगा। जब हमने राइट आर्म को पॉजिटिव इलेक्ट्रोड से कनेक्ट किया और लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, जैसा कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि राइट आर्म जो है उसको हमने पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट दोनों को साथ में हमने निगेटिव टर्मिनल से जब कनेक्ट किया तो हमें एक निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला और इस लीड को हम लोग कहते हैं ए वी आर। इस पूरे लीड को हम लोग कहते हैं ए वी आर कहते हैं, जिसमें हम लोगों को निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, मतलब ecg की जो लाइन होती है वो ज़ीरो वोल्टेज लाइन से बिलो चली जाती है।
जब हम लोग लेफ्ट आर्म को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं और राइट आर्म और लेफ्ट फुट को हम लोग निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं तो इस लीड को हम लोग कहते हैं ए वी एल लीड कहते हैं और इनके अंदर हमें जनरली पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। जब हम लोग लेफ्ट फुट को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे और राइट आर्म और लेफ्ट आर्म को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, तब जाकर के हमें जो लीड देखने को मिलेगा उसे हम लोग ए वी एफ कहते हैं और इसके अंदर एक्चुअली में हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। मतलब राइट आर्म को जब पॉजिटिव रखा और लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट को जब निगेटिव रखा तो हमने ए वी आर देखा, that is are का राइट उठा लिया तो ए वी आर हो गया। जब हमने लेफ्ट आर्म को पॉजिटिव रखा तो राइट आर्म और लेफ्ट फुट जो हो गया वो निगेटिव हो गया, और क्योंकि लेफ्ट आर्म को पॉजिटिव रखा था तो लेफ्ट आर्म का एल उठा लिया तो ये ए वी एल लीड हो गया। और क्योंकि हमने लेफ्ट फुट को तीसरे कंडीशन में लेफ्ट फुट को पॉजिटिव टर्मिनल पे रखा और राइट आर्म और लेफ्ट आर्म को हमने निगेटिव टर्मिनल पे रखा तो जो पॉजिटिव टर्मिनल वाला जो लेफ्ट फुट था उसका एफ उठा लिया और इसको हमने ए वी एफ लीड कह दिया। ये जो डिफ्लेक्शन हमें देखने को मिल रहा है ये हम लोग अभी आगे वीडियो में और अच्छे से समझेंगे कि एक्चुअली में डिफ्लेक्शन क्या डिनोट कर रहे हैं और कैसे हम लोग ये डिटरमाइन कर पाएंगे कि ये नेगेटिव डिफ्लेक्शन कब हो रहा है, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन क्या हो रहा है और इसका मतलब क्या है। ये ECG में हमें कैसा देखने को मिलेगा ये सब हम लोग अभी बाद में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए हम लोग ये याद रख लेते हैं कि ए वी आर के अंदर हमें निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा, ए वी एल और ए वी एफ के अंदर हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। और वही हमने देखा था लिम्ब लीड वन टू थ्री तीनों के अंदर हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला था। अब हम लोग बात कर लेते हैं चेस्ट लीड्स की। तो चेस्ट लीड्स में हमने देखा था टोटल छः चेस्ट लीड्स होते हैं, वी वन से लेकर के वी सिक्स तक टोटल सिक्स चेस्ट लीड्स होते हैं जिनको हम लोग हार्ट पे ऐसे करके प्लेस करते हैं। अब ये चेस्ट लीड्स कैसे होते हैं, तो अगर हमने वी वन को कनेक्ट किया है, that is इस तरह के हम लोग हमने अपने चेस्ट पे ऐसे पॉइंट्स बनाते हैं और इस पर एक एक करके लीड को रखते हैं, इलेक्ट्रोड को रखते हैं। अगर वी वन जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल से, अगर ये जो वी वन पॉइंट है ये अगर पॉजिटिव टर्मिनल से हमने कनेक्ट किया और ये जो राइट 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 आर्म है, लेफ्ट आर्म है और लेफ्ट फुट है, इन तीनों को साथ में हमने निगेटिव इलेक्ट्रोड से कनेक्ट कर दिया तो इसको हम लोग वी वन लीड कहते हैं और ये जनरली नेगेटिव डिफ्लेक्शन शो करता है। सिमिलरली अगर हमने इस वी वन पॉइंट को छोड़ करके वी टू पॉइंट को लिया और इस वी टू पॉइंट को हमने पॉजिटिव इलेक्ट्रोड से जोड़ दिया और बाकी राइट आर्म, लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट को हमने साथ में निगेटिव इलेक्ट्रोड से जोड़ दिया तो फिर इसको हम लोग वी टू लीड कह देंगे और ये भी निगेटिव डिफ्लेक्शन शो करता है। उसी तरह जब हमने वी थ्री पॉइंट से अगर हमने पॉजिटिव टर्मिनल को जोड़ा और बाकी सारों को निगेटिव टर्मिनल से जोड़ दिया तो उसको हम लोग वी थ्री लीड कह देंगे। ये जनरली पॉजिटिव या फिर आइसो इलेक्ट्रिक होता है, आइसो इलेक्ट्रिक डिफ्लेक्शन शो करता है। जबकि V four, V five, V six point से जब हम लोग कनेक्ट करते हैं तो हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है और इन लीड्स को हम लोग V four, V five, V six leads कहते हैं। तो अभी तक हमने देखा कि जो लिम्ब लीड्स थी उनका हमने कैसे देख लिया, उनको हमने देख लिया कि कैसे उनको कनेक्ट करते हैं हम लोग ECG मशीन से।
ऑगमेंटेड लीड्स का कनेक्शन हमने देख लिया और चेस्ट लीड्स का कनेक्शन देख लिया। अब हम लोग समझेंगे कि ये डिफ्लेक्शंस ऐसे क्यों हो रहे हैं, तो इसको समझने के लिए अब हमें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझना पड़ेगा जिसको हम लोग कहते हैं कार्डियक एक्सिस। सो अब दो बातें समझना बाकी रह गई हैं। सबसे पहली बात कि ये जो डिफ्लेक्शन है वो कब पॉजिटिव हो जा रहा है, कब निगेटिव हो जा रहा है, इसका बेसिस क्या है, एंड सेकंड ये हमें ecg के अंदर कैसे देखने को मिलेगा। तो सबसे पहली बात को हम लोग क्लियर करते हैं कि ये जो डिफ्लेक्शन है जो कि पॉजिटिव और निगेटिव हो जा रहा है, इसका बेसिस क्या है, तो वो समझाता है हमें कार्डियक एक्सिस। ये हम लोग याद कर सकते हैं कि नॉर्मली कार्डियक एक्सिस जो होता है वो माइनस थर्टी डिग्री से लेकर के प्लस वन हंड्रेड टेन डिग्री तक वेरी करता है। मतलब माइनस इसका जो रेंज होता है वो माइनस थर्टी डिग्री से लेकर के प्लस वन हंड्रेड टेन डिग्री तक होता है, और जो इसका मीन आता है वो प्लस फिफ्टी नाइन डिग्री या फिर फॉर कन्वीनियंस हम लोग इसको प्लस सिक्सटी डिग्री भी कह सकते हैं। ऐसा क्या होता है, मतलब ऐसा कह सकते हैं कि अगर हम लोग एक ज़ीरो डिग्री को ड्रॉ करें तो माइनस थर्टी डिग्री इसका ऊपर आएगा और वन हंड्रेड टेन डिग्री लगभग यहाँ आएगा। ये माइनस थर्टी से वन हंड्रेड टेन डिग्री जो ये पूरा एंगल होता है, इस पूरे एंगल पे कार्डियक एक्सिस, ये पूरा कार्डियक एक्सिस का जो होता है नॉर्मल रेंज होता है, और इसका मीन आता है कहीं ना कहीं फिफ्टी नाइन डिग्री या फिर सिक्सटी डिग्री पे इसका मीन आता है। कहने का मतलब क्या है कि एक्चुअली में जो हमारे हार्ट होता है उसके अंदर जब इम्पल्सेस ट्रैवल करती हैं और जब एट्रिया से वो वेंट्रिकल के अंदर आती हैं तो वेंट्रिकल्स में सबसे पहले वो सेप्टम में आती हैं और उसके बाद फिर पूरे के पूरे वेंट्रिकुलर मास में जाती हैं। तो जब भी ये निगेट सेप्टम सेप्टम में आएगा जब भी इलेक्ट्रिकल इम्पल्स, तो उसको डीपोलराइज कर देगा, तो उसके आउटर मेम्ब्रेन पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा, बाकी पूरे वेंट्रिकल्स में पॉजिटिव चार्ज है। तो इस तरह हम लोग कह सकते हैं कि करंट फ्लो करता है पूरे हार्ट में जिसका direction from negative to positive होता है, जो कि ऐसे होता है। और जब इसका मीन निकलता है इस करंट का तो वो लगभग इस डायरेक्शन में आता है, जो कि ये लगभग 60 डिग्री में आता है, और इसका जो रेंज होता है वो माइनस थर्टी से लेकर के प्लस वन हंड्रेड टेन डिग्री तक आता है। तो अब हम लोग ये समझ चुके हैं कि ये जो नॉर्मल और मीन जो रेंज आया ये कार्डियक एक्सिस का, वो एक्चुअली में क्या है, flow of the current through the heart को डिनोट कर रहा है कि क्योंकि करंट ही इस ऐसे फ्लो होती है कि इसका जो करंट का जो डायरेक्शन होता है या फिर करंट के जो डायपोल का डायरेक्शन होता है वो कहीं ना कहीं इस रेंज से लेकर के और इधर तक वेरी करता है, और उसका मीन जो आता है वो बेस से एपेक्स की तरफ जाता है। इस वजह से इसका जो मीन है वो 60 डिग्री पे लाई करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि ये जो लीड्स हैं उसमें डिफ्लेक्शन हम लोग कैसे बता सकते हैं इसके थ्रू कि कब पॉजिटिव डिफ्लेक्शन हुआ कब निगेटिव डिफ्लेक्शन हुआ। तो एक्चुअली में क्या होता है कि हमने ये देख लिया कि माइनस थर्टी डिग्री से लेकर के plus one hundred ten degree तक ये पूरा नॉर्मल कार्डियक एक्सिस है। इसके अंदर कोई भी लीड का डायपोल या फिर लीड का डायरेक्शन लाई करेगा तो वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन शो करेगा और इसके बाहर जो भी जाएगा वो निगेटिव डिफ्लेक्शन शो करेगा। अगर हम लोग लीड वन की बात करें तो लीड वन जो होता है वो कहीं ना कहीं जीरो डिग्री के अलोंग लाई करता है, इसलिए इसके अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन शो होता है क्योंकि ये कार्डियक एक्सिस के लिमिट्स के अंदर है। लीड टू कहीं ना कहीं सिक्सटी डिग्री पे लाई करता है, इस वजह से इसके अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन होता है और वो भी मैक्सिमम होता है, मैक्स, मैक्सिमम पॉजिटिव डिफ्लेक्शन होगा क्योंकि ये और नहीं तो कार्डियक एक्सिस के मीन पे लाई कर रहा है, इस वजह से यहाँ पे मैक्सिमम डिफ्लेक्शन हम लोगों को पॉजिटिव डायरेक्शन में देखने को मिलता है।
अब ये डिफ्लेक्शंस क्या होते हैं और ecg के अंदर ये डिफ्लेक्शन कैसे देखने को मिलेंगे, ये हम लोग ला, लास्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। बट अभी के लिए हम लोग ये समझ रहे हैं कि ये डिफ्लेक्शंस हैं क्यों, क्योंकि अगर कार्डियक एक्सिस के अंदर लाई कर रहा है तो वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन है और उसके बाहर लाई कर रहा है तो वो निगेटिव डिफ्लेक्शन है। लीड थ्री जो होता है उसका डायरेक्शन या फिर उसका डायपोल जो होता है वो कहीं ना कहीं 110 डिग्री के अलॉन्ग आता है, तो इस वजह से ये भी पॉजिटिव डिफ्लेक्शन शो करता है। एवीआर अगर हम लोग बात करें ऑगमेंटेड लीड में, तो एवीआर जो होता है वो आउटसाइड द कार्डियक एक्सिस चला जाता है, जिस वजह से इसके अंदर निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला था हम लोगों को। और वही एवीएल और एवीएफ जो होता है वो कार्डियक एक्सिस के अंदर आ जाता है, जिस वजह से हम लोगों को पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला। वी वन वी टू इसी तरह आउटसाइड चले जाते हैं तो निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। वी थ्री के अंदर डायपोल उतना खास बनता नहीं है, इसलिए आइसोइलेक्ट्रिक या फिर थोड़ा बहुत स्लाइटली पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। और V four V five V six के अंदर भी हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि ये जो लीड्स हैं इनकी डायरेक्शंस हमने कैसे निकाला, कैसे हम लोग पता कर रहे हैं कि ये जो लीड्स हैं उनका ये डायपोल का डायरेक्शन बन रहा है। तो उसके लिए हम लोग थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे कि ये डायरेक्शन ऑफ द डायपोल क्या होता है। हमने डिस्कस किया था कि डायपोल का डायरेक्शन हमेशा निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है, और ये चीज़ हम लोग लिम्ब लीड्स के लिए समझ गए थे। लिम्ब लीड्स में हमने देखा था कि जब राइट आर्म को हमने निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और लेफ्ट आर्म को हमने पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, तो ऑब्वियस सी बात है इस डायपोल का डायरेक्शन इस निगेटिव से पॉजिटिव मतलब इस डायरेक्शन में होगा, और इस डायरेक्शन में डायपोल का डायरेक्शन होगा। तो यही हम लोगों को लीड वन में देखने को मिल रहा है, ये रहा डायरेक्शन डायपोल का, और ये कार्डियक एक्सिस के अंदर लाई कर रहा है, इस वजह से पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हमने लीड टू देखा। लीड टू जो था उसमें हमने राइट आर्म को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया था और लेफ्ट फुट को हमने पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया था, और डायपोल का डायरेक्शन निगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा, जिस वजह से इसकी डायरेक्शन भी हमें कार्डियक एक्सिस के अंदर ऐसे देखने को मिली थी, जो कि था लीड टू का डायरेक्शन, जो कि मीन के अलॉन्ग आ रहा था, इस वजह से हम लोगों को मैक्सिमम पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा था। लीड थ्री की बात करें तो वो उसके अंदर लेफ्ट आर्म के अंदर हम लोगों को निगेटिव, लेफ्ट लेफ्ट आर्म को हमने निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया था और लेफ्ट फुट को हमने पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया था, जिस वजह से इसका डायपोल भी निगेटिव से पॉजिटिव आया था। और इस इस एंगल को अगर हम लोग लेके चले तो वो हमें ऐसे देखने को मिल रहा था लीड थ्री, जो कि 110 डिग्री के अलॉन्ग लाई कर रहा था, जिस वजह से ये कार्डियक एक्सिस के अंदर आ रहा था और हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिला। तो हमें समझ में आ रहा है कि कैसे डायपोल के थ्रू हम लोग समझ पा रहे हैं कि कैसे डिफ्लेक्शन, कैसा डिफ्लेक्शन होगा, अगर वो कार्डियक एक्सिस के अंदर है तो पॉजिटिव और बाहर है तो निगेटिव। वही अगर एवीआर की अगर हम लोग बात करें तो एवीआर के अंदर एक्चुअली में क्या होता है कि हमें पता है कि राइट आर्म को तो हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते थे इसके अंदर, और जो लेफ्ट आर्म होता था और लेफ्ट फुट होता था दोनों को निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते थे। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि जो पॉजिटिव टर्मिनल होगा वो तो राइट आर्म होगा, लेकिन जो निगेटिव टर्मिनल होगा वो average of the left arm और लेफ्ट फुट होगा। अगर इस ट्रायंगल को अगर हम लोग बात करें तो लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट का लगभग बीच या फिर मीन जो होगा वो यहाँ आएगा। तो इस वजह से इसका जो डायरेक्शन बनता है नेगेटिव से पॉजिटिव, ये ये वाला डायरेक्शन बनता है एवीआर का, जो कि हम लोगों को ये देखने को मिल रहा है डायरेक्शन, और ये डायरेक्शन हम लोगों को एवीआर में यहाँ पे देखने को मिलता है, जिस वजह से ये कार्डियक एक्सिस के आउटसाइड लाई कर रहा है और हमें निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है। उसी तरह एवीएल की अगर हम लोग बात करें, जिसके अंदर हमने पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया था लेफ्ट लेफ्ट आर्म से और नेगेटिव इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया था राइट आर्म और लेफ्ट फुट से, तो इस वजह से हम लोग निगेटिव इलेक्ट्रोड के लिए हम लोग एवरेज निकाल लेते हैं राइट आर्म और लेफ्ट फुट का। तो इस ट्रायंगल में लेफ्ट राइट आर्म और लेफ्ट फुट का एवरेज कहीं यहाँ आता है तो वो इसके सेंटर में आता है, that is ये रहा निगेटिव इलेक्ट्रोड, और पॉजिटिव जो हो जाएगा वो लेफ्ट आर्म पे हो जाएगा जो कि यहाँ पे हो जाएगा, और डायरेक्शन निगेटिव टू पॉजिटिव जाएगी, इसको हम लोग ए वी एल लीड कह देंगे। और ये डायरेक्शन जो है, ये वाली जो डायरेक्शन है, दिस इज़ द डायरेक्शन, और ये डायरेक्शन हमें ए वी एल में यहाँ देखने को मिल रही है जो कि माइनस थर्टी डिग्री के अलॉन्ग आ रही है, और क्योंकि ये with in the cardiac axis आ रही है इस वजह से हमने इसको पॉजिटिव डिफ्लेक्शन कहा था। इसी तरह ए वी एफ की अगर हम लोग बात करें तो पॉजिटिव हमने लेफ्ट फुट पे रखा, निगेटिव जो था वो राइट आर्म और लेफ्ट आर्म पे था, तो उन दोनों का एवरेज हमने निकाला तो उसके बीच में आ गया और इसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ आ रही थी, और इसकी डायरेक्शन हमें ये नीचे आते हुए दिख रही है ए वी एफ की, जिसकी वजह से ए वी एफ में भी हमें पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है क्योंकि ये with in the cardiac axis आ गया। वही अगर हम लोग चेस्ट लीड्स की बात करें तो V one, V two, V three, V four, V five और वी सिक्स की बात करें तो अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को वी वन के अंदर पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को हम लोग वी वन पॉइंट पे रखते हैं और निगेटिव इलेक्ट्रोड को हम लोग right atrium left sorry right arm left arm और लेफ्ट फुट से हम लोग कनेक्ट करते हैं। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है वो वी वन पे होगा, मतलब यहाँ पे होगा, और जो इनका जो मीन आया जो कि एकदम सेंटर पे आएगा वो निगेटिव इलेक्ट्रोड हो जाएगा, और इसका जो डायरेक्शन होगा वो निगेटिव से पॉजिटिव हल्का सा आउटसाइड द कार्डियक एक्सिस जा रहा है, जिस वजह से ये निगेटिव डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। उसी तरह वी टू भी जो होगा उसका भी direction outside the cardiac axis जाएगा, जिस वजह से निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। वी थ्री जो पॉइंट होता है और जो इस पूरे के पूरे राइट आर्म लेफ्ट आर्म और लेफ्ट फुट का जो एक सेंटर होता है वो लगभग कोइंसाइड कर जाता है, इस वजह से इसके अंदर आइसो इलेक्ट्रिक या फिर कभी-कभी स्लाइटली पॉजिटिव डिफ्लेक्शन भी हम लोगों को यहाँ देखने को मिलता है। While V four, V five, V six जो होता है उसके लिए ये जो निगेटिव, ये जो सेंटर होता है जहाँ पे हमारा निगेटिव इलेक्ट्रोड का एवरेज आ रहा है और ये जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है इनका डायरेक्शन कहीं ना कहीं कार्डियक एक्सिस के अलोंग लाई कर जाता है, जिस वजह से V four, V five, V six जो होता है वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन शो करता है। तो अब हमने समझ लिया कि डायरेक्शन ऑफ डायपोल से हमने समझ लिया कि कैसे हम लोग डिटरमिन, डिटरमाइन कर सकते हैं कि कौन सा डिफ्लेक्शन हम लोगों को देखने को मिलेगा। At the end of the day हमें यही वाला समरी याद रखना है कि कैसे लीड वन टू थ्री के अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, ए वी आर के अंदर निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, ए वी एल और ए वी एफ के अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, वी वन वी टू के अंदर negative deflection, V three, V four, V five, V six के अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। तो at the end of the day हमें ये समरी याद रखना है। अब ये जो डिफ्लेक्शन है वो हमें ecg में कैसे देखने को मिलेगा वो अब हम लोग डिस्कस करेंगे। सो एक ये एक रफ ecg है जो मैंने ड्रॉ की है, जिसको आप एक नॉर्मल ecg से कंपेयर कर सकते हैं एक रियल ecg से।
इसके अंदर हमने टोटल 12 लीड्स की बात की थी, लीड 1, लीड 2, लीड 3। इसके अंदर अरेंज्ड कैसे होते हैं, तो यहाँ से यहाँ का पार्ट जो है वो लीड 1 का है, यहाँ से यहाँ का पार्ट जो है लीड 2 का है, यहाँ से यहाँ का पार्ट जो है वो लीड 3 को डिनोट कर रहा है, फिर ए वी आर को डिनोट कर रहा है, ये ए वी एल को डिनोट कर रहा है, ये ए वी एफ को डिनोट कर रहा है, ये वाला पार्ट वी वन को डिनोट कर रहा है, ये वाला पार्ट वी टू को डिनोट कर रहा है और ये वाला पार्ट वी थ्री को डिनोट कर रहा है, ये वाला पार्ट वी फोर, ये वाला पार्ट वी फाइव और ये वाला पार्ट वी सिक्स को डिनोट कर रहा है। सबसे पहले तो हमने ये देख लिया। अब हमें पता है कि लीड 1, 2 और लीड 3 जो होता है ये तीनों पॉजिटिव डिफ्लेक्शन शो करती है। मतलब एक्चुअली में ये डिफ्लेक्शन हम लोग बात करते हैं क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स के रेस्पेक्ट में। मतलब Q R S complex ultimately positive direction में जाएगा, मतलब जो लाइन है उसके ऊपर रहेगा, या फिर निगेटिव डायरेक्शन में जाएगा, मतलब उसके नीचे रहेगा। तो लीड 1, लीड 2, लीड 3 के अंदर क्योंकि पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वो जो जीरो वोल्टेज लाइन है उसके ऊपर देखने को मिल रहा है। लीड 2 के अंदर तो मैक्सिमम देखने को मिलता है, मैक्सिमम पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, इस वजह से ये क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बहुत ज़्यादा ऊपर तक जाता हुआ हम लोगों को देख रहा है। और लीड 3 के अंदर भी हमें ये क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स ऊपर जाता हुआ दिख रहा है। ए वी आर के अंदर हमने देखा था कि निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, मतलब जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होगा वो कहीं ना कहीं जो जीरो वोल्टेज लाइन है उसके नीचे जाता हुआ दिखेगा, और वो हम लोगों को यहाँ दिख रहा है कि ये जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वो निगेटिव डायरेक्शन में जाता हुआ दिख रहा है। ए वी एल और ए वी एफ वही फिर से पॉजिटिव डायरेक्शन में जाता हुआ दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। ये रहा पॉजिटिव डायरेक्शन में जाता हुआ ए वी आर और ए वी एफ। वी वन और वी टू की अगर हम लोग बात करें तो वो जनरली निगेटिव डायरेक्शन में जाता हुआ दिखता है, उसके अंदर निगेटिव डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, तो उसके जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होंगे वो निगेटिव डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं, चाहे वी वन हो चाहे वो वी टू हो। वी थ्री जनरली आइसोइलेक्ट्रिक होता है, जितना ऊपर जाएगा उतना ही नीचे जाएगा, मतलब पॉजिटिव और निगेटिव में लगभग इक्वल ये ट्रैवल करता है। वी फोर की अगर हम लोग बात करें और वी फाइव की बात करें और वी सिक्स की बात करें तो ये पॉजिटिव डिफ्लेक्शन इनके अंदर देखने को मिलता है, मतलब इनका जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होता है वो जनरली ऊपर जाता हुआ दिखता है हम लोगों को, मतलब जो वोल्टेज लाइन होती है जीरो वोल्टेज लाइन, इससे पॉजिटिव डायरेक्शन में हम लोगों को ये जाता हुआ दिखता है V four, V five, V six का। तो ये मतलब होता है डिफ्लेक्शन का। इससे कोई भी वेरिएशन होगा तो ऑब्वियस सी बात है there will be a pathology. अब ये जो लीड्स हैं वो कुछ सरफेसेस और एरियाज ऑफ द हार्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे लीड 2, लीड, लीड 2, लीड 3 और ए वी एफ जो होता है, ये जो लीड्स होते हैं वो इंफीरियर सरफेस पे एक्चुअली में इंफीरियर सरफेस की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को एक्चुअली में ये रिकॉग्नाइज करते हैं। और इंफीरियर सरफेस जो होता है वो सप्लाई होता है राइट कोरोनरी आर्टरी से, तो मतलब इनके अंदर कोई भी दिक्कत होगा तो हम लोग ये समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं राइट कोरोनरी आर्टरी अफेक्टेड है, या फिर कह सकते हैं कि inferior surface of the heart affected है। V one, V one, V two, V three और वी फोर जो होता है वो anteroseptal, that is anterior surface and septum of the ventricles, इनसे ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करने का काम करते हैं, जिनको सप्लाई एक्चुअली में करता है लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी।
तो हम लोग कह सकते हैं कि अगर V one, V two, V three या फिर वी फोर में कहीं भी हम लोगों को एबनॉर्मेलिटी देखने को मिलेगी तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि डिफेक्ट या तो एंटेरोसेप्टल एरिया में है या तो लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग के अंदर है, जो कि जनरली मायोकार्डियल इंफार्क्शन के अंदर हम लोगों को देखने को मिलता है। इसीलिए हम लोग V one, V one, V two, V three, V four जो लीड्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा हम लोग चेक करते हैं। मोस्ट कॉमन अफेक्टेड लीड्स जो होते हैं वो यही होते हैं। नेक्स्ट जो लीड बच जाते हैं दैट इज़ लीड वन हो जाएगा, लीड ए वी एल हो जाएगा, लीड वी फाइव हो जाएगा और लीड वी सिक्स हो जाएगा। ये लीड जो होते हैं वो लेटरल सरफेस से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करते हैं, जिनको सप्लाई करती है लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी। तो ये जो लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी या फिर जो रिकॉर्ड करेगी लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी जो होगा वो उनके अंदर कोई भी अगर पैथोलॉजी होती है या फिर लेटरल सरफेस के अंदर कोई भी पैथोलॉजी होती है तो वो हम लोगों को चेंजेस देखने को मिलेंगे lead one, lead A V L, lead V five और लीड वी सिक्स के अंदर। तो ये हमने बेसिक्स ऑफ ecg डिस्कस किया। ecg एक बहुत बड़ा topic है, इसके अंदर अभी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करना बाकी हैं, बट अभी बेसिक्स के लिए हमें इतना जानना सफिशिएंट रहेगा। So this was all about this video. If you like this video, please hit the like button, do share with your friends and subscribe our channel. If you want notes for this video or more such videos, message me on my Instagram handle. Link is given in the description below. Thank you.